हाई फ्रेंड्स वेलकम करती हूँ आप सभी का आपके अपने ऑफिशल यूट्यूब चैनल पर आज की वीडियो आप सब के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है काफी सारे कैंडिडिट के कोमेंट्स आ रहे हैं कि पी एन बी के दो से तीन दिन में बहुत सा वीडियो में बताऊंगी सो आप वीडियो को कम्प्लीट जरूर देखना हर एक लोकेशन का पहले मैं आपको एलिजिबिल्टे क्लियर करूंगी उसके बाद बताऊंगी आपको अपलाई इसके लिए किस तरह से करना है अगर आप फरस्ट इम चैनल पर आएं आपको पता है जो पुराने सब्सक्राइबर है मैं आपके लिए हर एक लोकेशन की विकैंसिस सबसे पहले लेकर आती हो चाहे खिसी भी क्वालिफ्केशन के एकोडिंग्री विकैंसिस आई हो तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए सब्सक्राइब कर लिया है तो बैल आइकन को जरूर प्रेस करना बैल आइकन को प्रेस करके औल पे क्लिक कर लेना ताकि हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइमली पहुंग जाए बाकी बताना चाती हूँ इस रिक्रूटमेंट के इलावा काफी सारे नई डिपार्टमेंट की विकैंसिज आ चुकी है जो हमारे रेगुलर सब्सक्राइबर उनको पता है मैं अपनी ओफिशल साइट www.clory.com पर अप्डेट करके आती हूँ अभी अभी अपनी ओफिशल साइट पर मैं अप्डेट करके आ रही हूँ www.clory.com जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप स्क्रीन पर वेबसेट भी देख पा रहे हैं आप चाहो आप इसको डारेक्टली गूगल पर टाइप कर सकते हो फर्स नेमबर वाले जो आपको एपसेट मिलेगी वो हमारे ही ओफिशल वेबसेट है विजिट करके आप इन्फोमेशन ले सकते हैं और वेबसेट पर जब आप जाएंगे वहाँ पर भी आपको सब्सक्राइब करने के लिए आप्शन मिल जाती है उससे आपको ऑटमेटिकल एमेल आजाए करें कि जब भी मैं कोई नया अपडेट आपके लिए वहाँ अपडेट करूँगी चाहे वो एडमिट का रिजल्ट न्यू नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग क्यों न हो तो आपको सारे नोटिफिकेशन वहाँ पर टाइम टू टाइम मिल जाएंगे बात करें हम PNB की आयू लेटेस्ट विकैंसिस के बारे में जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया इसमें अलग-लग लोकेशन वाइस विकैंसिस है इवन इलिजिबिल्टी भी अलग-अलग है चाहे मैं एज की बात करो चाहे मैं को वालिफिकेशन की बात करो तो सबसे पहले मैं आपको लेके चलती हूँ हमारी ओफिश साइट का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है उसमें आपको लास्ट में जो फर्स्ट वाला लिंक मिलेगा पी एनवी रिक्रूट्मेंट का मिलेगा ठीक है यह जो आठ लोकेशन के नोटिफिकेशन है मैंने एक ही नोटिफिकेशन में अटैश्ट किये है बताऊंगी भी आपको स्टेप बे स्टेप अप्लाई के इस तरह से करना है सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने फर्स्ट नोटिफिकेशन आपके सामने ओपन किया हुआ है यह जो नोटिफिकेशन है इसमें अगर आपने ट्वेल्थ पास की है आप अप्लाई कर सकते हैं जो पहला नोटिफिकेशन है इसमें आपकी एज एक एक दोजार एक्किस तक बनती है 18 से 24 साल तो आप इन विकैंशिस के लिए अप्लाई कर सकते हैं इसी के साथ इन्होंने मैंशन किया है उसके बाद इन्होंने विकैंशिस को रिजर्व भी रखा हुआ है और बहुत सारी कैंडिड के ये भी कमेंट सारे है कि क्या इसमें 12 पास मांगा है नहीं मैंने आपको पहले भी बताया इसमें हर एक लोकेशन वाइस विकैंशिस आउट हुई है और qualification हर एक notification के according लिए जैसे मैं पहले notification के जो बात करेंऊ इसमें अगर आपने 10 पास किया तो भी आप apply कर सकते हैं 12 पास किया तो भी आप apply कर सकते हैं आपके qualification के marks के according लिए इसमें merit लगेगी उसी के basis पे आपकी selection इसमें हुने वाली है और इसमें आपकी सेल्दी 14,500 से 28,145 रहने वाली है आपको जो इन्होंने फॉर्म दिया है मैं आपको आगे दिखाऊंगी उसमें आपने अपनी complete detail फिल करने है अपना name, contact number, father name और mobile number, email id, permanent address, date of birth में आपका क्या नाम लिखा हुआ है या फिर 10th का जो certificate है उसमें आपका क्या नाम लिखा हुआ है तो आपने इनको अलग-अलग date wise है ये क्योंकि अलग-अलग location wise notification है सब के लिए date भी अलग-अलग है ठीक है तो इसके लिए आपने एक मार्च तक apply करने ला है आप देख सकते हैं और यहां mention किया है पंजिकरित डाक या speed post means अगर आप by post करना चाहों कर सकते हो या speed post के accordingly आप कर सकते हैं पियन की ये विकेंजी है ये जो पहले notification के अभी हमने बात किया ये सूरत के लिए है means गुजरात के लिए ठीक है अब मैं आपको बताती हूँ second notification किस location के लिए आया हुआ है second notification वो बैंगलोर के लिए है इसकी भी same eligibility है आप देख पा रहे हैं उसके बाद इसमें जो बैंगलोर के लिए तीन location के लिए है जैसे बैंगलोर के west circle के लिए है east circle के लिए आया है इसके इलावा बाला सोर का जो notification है आप देख पा रहे हैं यह अलग अलग location वाइस इन्हों ने यहां विकेंस को divide कर रखा है पोस्ट यह भी same है इसमें देखे बाला सोर के लिए जर्नल के लिए दो पोस्ट है और बीसी EWS के लिए इसके लिए नहीं है एससी के लिए एक है टोटल हो जाते है तेन उसके बाद अलग अलग district wise इन्हों ने जो है बैंगलोर के लिए जो विकेंसी जा उनको भी आपॉडील प्लाई कर सकते है इन notif biology के लिए इसके दुबावा जो नोटिफकेशन है पंजाब के लिए आया हूँ है पंजाब में पांच डिस्टिक है जहांपर यह नोटिफकेशन है जिसको release किया गया है और इसके इलावा हर्याना रोहतक के लिए notification है हर्याना के दो से तीन और location है जहां के लिए इन्होंने इस notification को release किया हुआ है और इसके लिए आप अपनी qualification के accordingly मैंने आपको सारी notification के link description में दिये है और मैं आपको बताती हूँ apply किस तरह से करना है क्योंकि सभी को यही doubt है कि apply किस तरह से करना है उसका नहीं पता चल पा रहा है क्योंकि application इस बार online नहीं है offline ही आपको apply करना है जो मैंने आपको पहले भी बता है ठीक है इसका जो application format है अगर मैंने आपको link description में दिया है आप वहां से download करके apply कर सकते है ठीक है और अगर आप चाहो आपकी near about जो pnb की branch है अगर आप चाहो वहां पर visit करके भी आपको यह application form apply करने के लिए वहां पर मिल जाएगा पहले मैं आपको पता दें तो यह format है जो आप देख पा रहे है मैंने अलग से आपको link भी दिया हुआ है इसमें आपने अपना name mention करना है first, middle या sir name साथ में आपने mention करना है ठीक है दो photograph आपने यहां पर attached कर देनी है इसी पर ओप ठीक है उसके बाद इसी तरह से जैसे आपने अपना name लिखा ऐसी अपना father का name first, middle, surname, qualification आपकी minimum qualification यहां लिख सकते हैं कौन सी board से pass out किया है कब पास out किया कितने percentage थे ठीक है जो भी आपकी qualification है 8th, 10th, 12th या 10th, 12th graduate जो भी है य आपने domicile लिखना है कि आप कहां के domicile हो उसके बाद यहां पर category है आप कौन सी category से बिलोंग करते है जर्नल, SC, ST, OBC, EWS, आपका permanent address क्या है वो mention करना है then mobile number, nationality पे आपने यहां पर Indian लिख देना है उसके बाद आपको अपनी अलग अलग location के accordingly ऐसा language known का आपको option मिलेगा जै तो अगर आप गुजरात के हैं आपने यहां mention करना है अगर अपने accordingly आप अपने बाउट PNB की branch से भी यह ले सकते हैं या खुछ से भी इस format को आप त्यार कर सकते हैं या फिर आप other पे select कर सकते हैं mention कर सकते हैं suppose आप पंजाब के हैं तो पंजाबी language आप पढ़ना भी जान जानते होंगे और लिखना भी जानते होंगे तो आपने यहां mention कर देना है उसके बाद यहां पे आपने पैंड कर नंबर अगर आपके पास है आप मैंशन जरूर करना water id उसके बाद इन्होंने अगर आपके पास अगर आपका कोई case तो नहीं चल रहा है तो आपने no पे click कर देना है अगर चल रहा है तो यहां पे आपने details mention करने है कि उस case का status है क्या ठीक है उसके बाद यहां पे आपने date mention करने है कब आप application send कर रहे हो उसके बाद place यहां पे आपने signature send करने है और साथ में इन्होंने important चीज यह mention कि है जो documents आपको self-attested copies है जो आपको साथ में लगान identity proof जिसकी pen card, photography, school living certificate, birth certificate, 12th या उसको equal भी आप certificate कोई लगा सकते हैं जैसे अगर graduation वाले apply गना जाते हैं वह भी लगा सकते हैं ठीक है तो इसी तरह से आपको apply कर लेना है इसी step को follow करते हुए link directly मैंने आपको description में दिया है first time channel पर आए हैं तो channel को subscribe करके bell icon को जरूर प्रेस कर ना तांकि हर एक notification आप तक टैबली पहुंच जाए बाकी जैसे मैंने आपको starting में बताया अलग-अलग location wise vacancies है जिनको release किया गया है अलग-अलग department wise जल्दी से जाए हमारे official site www.clory.com के उपर वहाँ पर जब आप जाएंगे अपनी qualification के according भी आप vacancies चेक कर सकते हैं department wise चेक कर स सकते हैं और जो भी notification मैंने अपनी official site पर update किये है वो सारी के सारी latest आए है विजिट करके आप जल्दी से information ले लेना बाकि अगर first time आई है चैनल पे subscribe करके bell icon को ज़रूर प्रेस करना ताकि हर एक notification आप तक timely पहुंच जाए तो चलिए आज के लिए इतना ही अब हम मिलेंगे next वीडियो में नई information के साथ thanks for watching